अक्सर ऐसा देखा गया है कि लोग जितने उत्साजे वजन कम करना शुरू करते हैं उत्नी उत्साजी इसे जारी नहीं रख पाते और कई लोग तो सही प्रेरणा न मिलने की वजह से भी वजन कम न करने में असमर्थ रहते हैं 37% से अधिक लोग मोटाबे से पीडित हैं कभी कभी हमें सही दिशा में आम करने के लिए भारी प्रेरणा की आवश्रता होती है और इस पोस्ट में आपको निश्चित रूप से स्वस्थ और खुश रहने के लिए परियाप्त प्रेरणा मिलेगी इसलिए कोई बहाना न बनाए और व्यायाम करना शुरू करें और उचेता हार लें सबसे पहले तो हमें वजन कम करने की मकसद कुछ समझना होगा और उन्हें इस पश्ट्रूप से परिभाशित करें और हो सके तो उन्हें लिख लें ये आपको अपनी वजन घटाने के लक्षियों तक पहुँजने के लिए मदद और प्रेवित रहने में मदद करेगा अगर आज आज आपके पास एकसरसाईज के लिए समय नहीं तो आपको कल बिमारियों के लिए समय लीकालना होगा वजन कम करने के लिए आपको अपने उपर विश्वास करना होगा कि आप वजन कम कर सकते हैं वजन कम करने के लिए हमें हर दिन थोड़ा थोड़ा प्रयास करना होगा हर चीज को हासिल करने के लिए समय चाहिए होता है सवस्त और सुन्दर शरीर को पाने के लिए भी दो से तिन साल लगते हैं। आपका शरीर कुछ भी कर सकता है। बस सिर्फ दिमाग को उस काम को करने के लिए तयार करने की जरूरत होती है। अगर आपके पास अनुशासन और द्रसंकत है तो कुछ भी असंभव नहीं है, नहीं कर सकते कि सोच को हटा दे क्योंकि आप कुछ भी कर सकते हैं, व्यायाम हरिदय के लिए दवाई की तरह समझो, शरीर का ख्याल रखोगे तो यह आपका ख्याल रखेगा, बड़ी चलांग लगा कर किरने से अच्छा है, सही दिशा में छोटे-छोटे कदम रखो, वजन घटाने के लिए जिम में डंबल उठाने से पहले अपने दिमाग को निरंतर व्यायाम और अच्छे खाने के लिए तैयार करना होगा, तभी आप वजन घटाने में काम्याब हो पाएंगे, अच्छा भोजन मतलब अच्छा निविश है, अनुशासन से आप अपना वजन कम कर सकते हैं और इस युद्ध को बड़ी आसानी से जीत सकते हैं, अच्छे आदत से आप अपने जिंदिगी बदल सकते हैं, उसे प्रकार अच्छे खाने की आधत और प्रतिदिन व्यायाम स आप अपनी शरीर को सुदर बना सकते हैं, जीवन स्वस्थ है लेकिन जीवन चली इसे अस्वस्थ बनाती है, अगर हॉस्पिटल के चकर नहीं काटने चाहते तो जनके चकर काटने शुरू कर दो, भोजन आपके शरीर का इंदन है, अच्छे इंदन के बिना आपका शरीर खराब्या बंद हो सकता है, ब्रजट कम करना है, तो अच्छे से चबा के खाओ, जरूरत से ज्यादा मत खाओ, ताजा भोजन खाओ और रुजानवायायाम भी करो